आज भारत शरकार और थीर कानूनों के पुतले दहन किये गए हैं जोसी हैं उनका अलका ट्राइल पर है उसी मुकदवे में उसी उनी धाराओं में उनको बाहरा होने देगे गाजीपूर बॉर्डर पर आज दशेरी काते होर मनाया गया वहीं सरकार की नीतियों और तीनों क्रशी कानूनों को लेकर सरकार के खिलाप जमकर विरूत प्रदर्शन किया गया साथी गिढ़राज्यमंत्री अजय मिश्रा और फुडैनी का फुतला भी फूगा गया वह सिंगू बॉर्डर पर हुई योवक्की नशन शहत्या को सरकार की सोची समझी शार्जिश करा दिया जमकर को बहर आदे वियुक्त लावा जो इंदू बॉडर पर उपलग एंद वरिखना नहीं होना चाहिए था गे धर्म गृंत का भी अफ्मान नहीं होना चाहिए था धर्म का संब्वान होना चाहिए पूरे देस में सरद्धर्म संभाव है यह भी प्रदेश वाधियादब ने कहा कि यह जो भी हुआ वह गलत हुआ यह सरकार की सोची समझी चाल है जिसके तहट किसी के मजब और धर्म से चिलचार करने की कोशिश की गई है आपको बता दे किसान पिछले दस महीनों से गाज उपर बॉर्डर पर अपना आंदूलन चला रही है सरकार और किसानों के बीच का एक दोर की बातचीत हो चुकी है लेकिन अभी तक इस मसले का कोई हल नहीं निकल सका इसको लेकर आज किसानों ने सरकार के खिलाप प्रदर्शन करते हुए पुतला फूंका और अपना विरू दर्श किया गौरतलाखय के सिंगू बर्डर पर हुई युवक्त की निशन सहत्या के एक आरोपी सर अब्जी स्पींग में खुद को पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया है जिसे पुलिस ने गिरफसार कर जेल भेज दिया है और आगे की करणरवाई करते हुए मामले की जाच कर रही है उनको बाहर होने पही है हमारे सामनों को बदनाम करना चाहते हैं ऐसे सलंतकारी ऐसे तत्स इस घटना के पीछे उनको में दूसरी चाहते है